2013 में कॉंग्रेश की इस्तिती क्या हो गई थी राजस्तान में केवल 21 MLAी कॉंग्रेश के जीत पाए थे उस इस्तिती में राजस्तान की कॉंग्रेश की संगधन की बागडोर पाइलोट साब को संबलवाई थी और पाइलोट साब ने पांच साल तक जो संगर्स किया उसका वर्णन पूरा करू इतना समय नहीं है लेकिन आप सब लोगों को पता है किस प्रकार से पांच साल उन्होंने पूरे राजस्तान में गाउं गाउं धानी धानी घर घर घूम करके कॉंग्रेस को मजबूत करने का काम किया यहां पर भी संबागिय संबलन की बात कही गई बाढ़ मेर में भी पाइलोट साब आए थे एक एक दिन में कितनी सारी मीटिगें की और वहां पर बाढ़ मेर में रात को एक किसान रुगना जी विश्चनरी करके थे उनके गर में रात को वहीं पर रुके थे और उसके बाद में हमारे पास में ही पडुस में हमारे यहां भी और साचोर में बाड मेर जालोर जिल्ले में जब बाड आई थी तो उसमें लगातार एक अपता से ज़्यादा वहाँ पर रुके थे एक होटल में कुसल होटल और रुक करके फिर राहूल जी का भी प्रोग्राम मनाया राहूल जी भी वहाँ आए तो इस प्रकार उन्होंने जालोर और बाड मेर जिल्ले में लगाता और साथ दिन तक वहाँ पर डटे रहे इस प्रकार अगर पूरे राजस्थान की उनके पांच साल की जो कांग्रेश को मजबूती में योगदान रहा उसका मैं वरणन करूँ इतना समय नहीं है लेकिन उसका परिडाम आप लोगों न देखा 2018 के जो विदान सबाद चुना हुए तो उसमें वापस कांग्रेश सत्ता में आई आप सब लोगों के सयोग से, आप सब लोगों के आशिरवाज से, आप सब लोगों की मेहनत से, आप लोगों ने साथ दिया, लेकिन उसके बाद में जो इस्तिती हुई वो सब आपके सामने है, मुझे कहने की जुरतनी, आज इस समय पाइलर्ट साब सिर्फ विदायक है, और क तो ये किस बात को दर्शाता है ये मैं समझता हूँ इस बात को दर्शाता है कि आप लोगों का पाइलर साब के प्रति अस्रीम सने प्यार सयोग और आशिरवाद है आप उनको आशिरवाद देने के लिए यहां आए हैं आज मुझे ये आज के समय में राजनिती सेवा का एक माध्यम थी लेकिन धीरे धीरे राजनिती सेवा का माध्यम नहीं हो करके एक वेवसाय का रूप धारण कर रही है जो कि हमारे लोग दंदर के लिए एक खत्रे का संकेत है हम लोग मैं 1980 में पहली बार विदाएक का चुनाव लड़ा चुनाव जीत करके आया था वैसे मैं राजनिती में 1983 से जब मैंने वकला शुरू की थी तब से था लेकिन 1980 में लड़ने का मौका मिला अब आप समझ लो 53 और 80 को भी लो तो कितने साल होगे 80 को भी लो तो 42 साल से उपर होगे और अभी एक साल बाद में चुना हो जाएंगे 43 साल और 33 से लेको तो 50 से उपर हो जाएंगे और उमर का भी अगर देखो तो मेरी उमर अब 55 हो गई है अभी बन्नाराम जी जो मेरे साथ पढ़ते थे जो पर यूरिश्टी में परदान भी रहे और तो ये पूछ रहे थे अब 55 साल का आज 16 जनवरी है तल 17 परसों 18 मेरा जनम दिन आए 18 जनवरी तो 55 साल का हो जाओंगा फिर भी मैं इस चुनाओं मैं राजनिती के लिए पद के लिए ड़टा रहूं और दूसरों को मौका नहीं देऊं तो ये का तक उचित है दूसरों को भी मौका मिलना चाहिए आज युवा लोग है अब ये युवा लोग भी उमीद रखते हैं कि हमारा भी कभी मौका आएगा हम भी कभी चुनाओं लड़ेंगे, MLA बढ़ेंगे, आगे बढ़ेंगे, मंत्री बढ़ेंगे पर हम लोग अगर उनको मौका देंगे ही नहीं, तो इनको मौका मिलेगा कहा से आज रामनिवा जी है, मुके जी बाकर है, ये युवा है, इनको मौका दिया, तब तो मौका मिला हम पुराने लोग जो असी से सत्ता पे बैटे हैं, संगटन में हैं तो हम लोगों को विचार करने की जुरूरत है, अगर हम लोग विचार नहीं करेंगे तो ये युवा लोग हमें धक्का मार करके कबजा कर लेंगे, फिर उसमें क्या सान रहेगी, इसलिए इसलिए सान तो इसमें है कि हम खुद इनको मोका दे दे उसमें हमारी सान देगी मैं तो ऐसा मान करके चलता हूँ तो इसलिए कहने को बहुत बाते हैं अभी कह रहे थे मुकेजी भाकर किसोनों की इस्तिटी कोई ज़्यादा अच्छी नहीं है हालों कि हम सत्ता में इसलिए हमें कहने कहने कह नहीं सकते लेकिन आज बिजली की इस्तिटी आज की तारीक में बिजली के हालात क्या है लोगों के मेरे पास फोन आते हैं बिजली नहीं मिल रही है किसो उनने फसले बोत दी तो आखीरी इसका इंतजाम कौन करेगा या तो पहले बता देते कि आपको बिजली नहीं मिलेगी तो वो बुओ की नहीं करते हैँ उन्हों नहीं मिल रही है तो किशनों की क्या حालत इस तरह की अगर ऐसी बात है तो इसके लिए किसनों को सब आपको एक जोट होना पड़ेगा अगर आप एक झोट हो करके अपनी समझ्याँ के समादान के लिए संगर्स नहीं करेंगे तो आपकी जो है समझ्याँ का समादान मुश्खिल होगा इसलिए मैं जढ़ा कुछ नहीं करता ह। यही कहूँगा कि आप लोग मजबूती से खड़ेना हैं नागोर यहां से यह 1907 में दोक्तूबर गुण साथ में पंचाईती राज का समेल नागोर से नेरु जी ने किया था तो ये नागोर जो कि पूरे हिंदुस्तान में आज पंचाईती राज की संस्ताएं कायम है ये पंचाईती राज में भी जो ये आरक्षन का धाय है ये किस ने किया ये भी कॉंग्रेस पार्टी ने किया अभी रावुल जी भारत जोड़ो यात्रा निकली वो भी बहुत और रियात्रा निकली तो इसलिए अमपने को मझबूती के लिए सब को एकड़ोग कर प्लोक करके काम करना है कही पर थोड़ा मुझे एक बात लगती है कि मृताली है कि ताली एक हमाद से इंबती दोना आतों से ताली बजती है कि कुछ लोग एक हाथ से ताली बजाना चाहते हैं इसलिए वो ये दिमाग से निकाल दें एक हाथ से ताली कभी नहीं बज सकती दोनों हाथ मिलाओगे तब ताली बजेगी और कॉंग्रेस ने हाथ से हाथ जोड़ो अभियान अब शुरू कर रही 26 जनुवरी से कॉंग्रेस तो इसलिए सब को कॉंग्रेस की मजबूती के लिए जो है वो करना चाहिए ना कि खुद की मजबूती के लिए काम करना चाहिए मैं तो ये समझता हूँ कि कॉंग्रेस की मजबूती के लिए काम करो अपनी मजबूती के लिए काम ना करो और कॉंग्रेस मजबूत हो की तो अपन सब अपने आप मजबूत हो जाएंगे तो मैं और पाइलर्ट साब के नित्रतों में मैंने तो ऐसा वेक्टी संकर्शील और काम करने वाला धेर्यवान नहीं देखा आज इनके पास कौन सा पद है फिर भी कितने लोग उनको सुना ऐसा मैंने तो मेरे जिवन में मैं भी कोई अभी मेरी भी उमर 75 साल की हो गई है तो ऐसा भेक्टी मैंने तो नहीं देखा और ये उसा जो आप आप दिखा रहे हैं आप मजबूत से इनके साथ खड़े रहे हैं और ये मजबूती से आपके किसानों के हके लिए लड़ते रहेंगे लाल बादूर सास्त्री जी ने नारा दिया था जै जवान जै किसान इस देश में देश को आज किसान की वज़े से ये अन जो है इसको प्रदा कौन कर रहा है किसान कर रहा है अगर किसान अन प्रदा नहीं करे तो सारे लोग भूग मर जाए हिंदुस्तान के खाये क्या खाने को आपको याद नहीं है मैं थोड़ा सा और दो मेंट वक्त लूँगा पच्छीसाचबीसे में अकाल पड़ा था कर दो मंगवाई थी और वो लोगों नेज्वार खाई जो जानवर भी नहीं खाते उसको खा करके अपनी जान बचाई क्योंकि इंदुस्तान में अनाज थाही नहीं आज हिंदुस्तान में अनाज के बंडार भरे पड़े हैं यह किस की वज़े से, यह किसान की वज़े से है, तो इसलिए किसान और जवान, जो देश की रक्षा करता है, सीमाओं में अपना प्राणों को नियोशावर कर देता है, इसलिए सास्त्री जी ने, और आपको ध्यान हो, उसमें अनाज की कमी पड़ी थी, इसलिए सास्त्री जी दिने आपते में एक दिन उपवास का सब को संकल्प पिलाया था, एक दिन उपवास रखना चिस्ष्य कि एक दिन का हनात बचे लोगों के काम आए, किसानों की, जवानों की, मज़दूरों की, हमें सुननी पड़ेगी, हम अगर इन लोगों की नहीं सुनेंगे, सिरफ पैसे वालों की अगर सुनेंगे तो हमें भी जनता ये बख्षने वाली नहीं है इस बात को भी हमें ध्यान में रख करके काम करना है इसलिए मैं अधिक समय नहीं लेते हुए आप लोगों से यही कहूंगा आप यहां पढ़ारे इस एतियाजी सभा को सफल बनाया आप सब को बहुत बहुत धन्यवाद और जो भी पाइलोर्ट साब अपने को निर्देश से उस पे अपने उस चल करके आगे बढ़ना है किसोंने कि समश्यों को समाधान करना है धन्यवाद जै